गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज हम शुरू कर रहे हैं नया चैप्टर इंडेक्स नंबर सबसे पहले इंडेक्स नंबर है क्या? इंडेक्स नंबर बेटा एक स्टैटिस्टिकल टेक्निक है। It is a statistical technique जिसके हेल्प से हम किसी भी जो फिनोमिना है उसमें टाइम टू टाइम जो चेंजेस आए हैं, उसके मैग्नीट्यूड को मेजर करते हैं। ठीक है? सपोज़ 1991 में वीट का जो प्राइस है it was rupees twenty पर के जी ठीक है? 2001 में जो वीट का प्राइस है, वो रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पर के जी हो गया। 2011 में जो वीट का प्राइस है, वो रुपीज़ थर्टी फाइव पर के जी हो गया। और 2021 में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो वीट का प्राइस होएगा, वो रुपीज़ फोर्टी एट पर के जी होएगा। ठीक है? अब अलग अलग टाइम पे हम वीट के प्राइसेस को अगर कंपेयर करें तो ऐसा लग रहा है जैसे महँगाई बढ़ रही है। इन्फ्लेशन हो रही है, महँगाई क्या होता है? इन्फ्लेशन होती है। क्या वाकई में ये इन्फ्लेशन है? अब इंडेक्स नंबर क्या करता है? एक होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है। होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या है? जिसे बेटा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बोलते हैं। गवर्नमेंट इस चीज़ को एडमिट करती है कि with the advent of time, जैसे टाइम पास होगा, हर एक चीज़ की जो कॉस्ट है वो बढ़ती है। रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ेगी तो फाइनल गुड की भी कॉस्ट इंक्रीज होगी। ठीक है? तो with the advent of time क्या ये प्राइजेज में चेंज आए हैं या कोई और रीज़न की वजह से चेंज आए हैं? अगर तो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज आए हैं then it is acceptable, क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि कभी इकोनॉमी में प्राइजेस में चेंजेस नहीं आएँगे। ये माना जाता है बाय the economist कि अगर प्राइजेस बढ़ रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, then it shows development. ठीक है? अगर आपके जो प्राइजेस कांस्टेंट है आपकी इकोनॉमी में, then it shows it's is a sign of stagnation कि आपकी इकोनॉमी में जो क्या है स्टेगनेशन चल रही है, मंदी चल रही है, कोई चेंज ही नहीं आ रहा। So change is a law of nature, change तो होना ही है, बट गवर्नमेंट के जो पैरामीटर हैं उसके अंदर अंदर अगर कमोडिटी के प्राइजेस में चेंज आ रहा है then it is acceptable, but अगर उस पैरामीटर के बाहर प्राइजेस में चेंजेस आते हैं तब वरी वाली बात होती है। नॉर्मली तीन से चार परसेंट तक अगर कमोडिटी के प्राइजेस में चेंज आता है दस सालों में, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
ठीक है? So this is quite normal thing तो 1991 से 2001 में अगर वीट का प्राइस 20 से 25 पर केजी हो जाता है तो it is very normal phenomena तो ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि पाँच रुपये प्राइस बढ़ गया। तो इंडेक्स नंबर एक टेक्निक है जिसमें हम हर कमोडिटी को एक बेस प्राइस से कंपेयर करेंगे, ठीक है? हम क्या करेंगे, एक साल को बेस ईयर मानेंगे, जैसे सपोज 1991 को बेस मानेंगे और अज्यूम करेंगे कि उस बेस ईयर के कंपैरिजन में 2001 में कितने परसेंट चेंजेस आए 2011 में कितने परसेंट चेंजेस आए 2021 में कितने परसेंट चेंजेस आए। अगर वो जो प्राइस का चेंजेस बढ़ रहा है इंडेक्स नंबर की टेक्निक टेक्निक के साथ हम फाइंड आउट करेंगे, अगर वो प्राइजेस बढ़ रहे हैं then we will say there is inflation ठीक है? इंडेक्स नंबर बेटा टेक्निक को एक इटालियन स्टेटिस्टिशियन है जी आर कार्ली उन्होंने सबसे पहले यूज़ किया था and he constructed price index number for the year 1750 AD by taking 1500 AD as base year. उन्होंने 1750 AD year के लिए प्राइस इंडेक्स कंस्ट्रक्ट किया था और 1500 AD को बेस ईयर मान के। जब भी इंडेक्स नंबर कंस्ट्रक्ट होगा, हमेशा एक साल को बेस ईयर माना जाएगा और एक साल की इंडेक्सिंग की जाएगी। फिशर ने तो इवन इंडेक्स नंबर को इकोनॉमिक बैरोमीटर भी कहा है कि it is economic barometer. Economic barometer क्या होता है कि जैसे बैरोमीटर से हम वेदर को मेजर कर सकते हैं, अगर टेम्परेचर में चेंज आ रहा है, ठीक है, उसको हम बैरोमीटर की हेल्प से मेजर करते हैं कि हमारे टेम्परेचर में कितना चेंज आया। ऐसी इकोनॉमी में क्या चेंजेस आ रहे हैं तो उसको मेजर करने का बैरोमीटर क्या है, index number, right. So this is very useful technique for the economist. In short अगर हम बात करें बेटा, then index number refers to a statistical technique which helps to measure the relative changes in the magnitude of a variable. एक वेरिएबल के मैग्नीट्यूड में कितने चेंजेस आए हैं with respect to time. Time में चेंज आने से उस वेरिएबल में क्या चेंजेस आए हैं ये हम मेजर करते हैं बेटा इंडेक्स नंबर की हेल्प से, राइट।
हाँ जी, सेकेंडली बेटा we are going to discuss the methods of constructing index number. बेटा दो तरह के मेथड हैं, unweighted method and weighted method. Unweighted method में हम इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करेंगे सिंपल मैनर में, मतलब कहीं पे कोई वेट्स नहीं प्रोवाइड करेंगे, वेट्स दिए जाते हैं क्वांटिटी के हिसाब से। वेटेड इंडेक्स नंबर में वेट्स देंगे हम क्वांटिटी को। सिंपल इंडेक्स नंबर सिर्फ प्राइजेस को बेस मानेंगे और इंडेक्सिंग करेंगे। वेटेड इंडेक्स नंबर में प्राइस एंड क्वांटिटी दोनों को वेट्स देंगे। सबसे पहले अनवेटेड मेथड में, जिसे हम सिंपल इंडेक्स नंबर बोलते हैं, इसमें सिंपल एग्रीगेटिव मेथड होगा और simple average of price relative method होगा। वेटेड इंडेक्स नंबर में वेटेड एग्रीगेटिव मेथड भी होंगे, weighted average of price relative method भी होंगे। मतलब दोनों अनवेटेड और वेटेड मेथड में दोनों में ही एग्रीगेटिव मेथड भी होगा और average of price relative method भी होगा। तो दोनों में ये चीज़ कॉमन है, बस डिफरेंस किस चीज़ का है कि सिंपल इंडेक्स नंबर में किसी चीज़ को कोई वेट्स नहीं दिए जाएंगे, वेटेड इंडेक्स नंबर में वेट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करने लगे हैं simple aggregative method. First method हम डिस्कस कर रहे हैं बेटा सिंपल इंडेक्स नंबर का, अनवेटेड नंबर का, इंडेक्स नंबर का first method simple aggregative method. Simple aggregative method में इंडेक्सिंग का फॉर्मूला क्या है? P zero one, P zero one है, इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करेंगे हम, summation of P one over summation of P zero into hundred. अब ये P one, P zero, P zero one क्या है? पी ज़ीरो वन का मतलब है बेटे price index number for the current year. जिस साल का हमने इंडेक्स नंबर फाइंड आउट करना है that is P zero one. One का मतलब हमेशा ही क्या होता है? Current year. ज़ीरो का मतलब क्या होगा हमेशा? बेस ईयर। ठीक है, तो पी वन पी ज़ीरो का मतलब क्या है? P one means sum of, क्योंकि समेशन है तो sum of, sum of current year prices of various goods या commodities. Summation of P0 means sum of Base year base year मतलब जैसे एग्जांपल में मैंने डिस्कस करा था कि हम 1991 को बेस मानेंगे। तो जो भी पुराना जिस साल को गवर्नमेंट बेस मानती है, उस बेस ईयर के कंपैरिजन में करंट ईयर प्राइसेस में क्या चेंजेस आए हैं, वो इंडेक्स नंबर है। तो यहाँ पे ये, ये बेस ईयर है sum of base year prices of various goods ये सबसे पहला और सबसे सिंपल मेथड है इजी मेथड है कि अगर हमने इंडेक्स नंबर फाइंड आउट करना है तो हम क्या करेंगे, ये फाइंड आउट करेंगे कि करंट ईयर में प्राइजेस क्या हैं, उनका टोटल कर दो, उसको कंपेयर करो बेस ईयर के प्राइजेस के टोटल के साथ। मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दो तो हमें पता लग जाएगा कि बेस ईयर के कंपेरिजन में करंट ईयर में क्या प्राइजेस में चेंजेस आए हैं। ठीक है? Let us discuss the question with one example आपकी बुक में एग्जाम्पल वन है। ठीक है? On page number two seventy six question क्या है बेटा? From the following data construct price index number for the year 2005 on the base year of 2000 by using simple aggregative method. Simple aggregative method is this one. ठीक है? तो आप सिंपली उसको सॉल्व कर रहे हो, मैं क्वेश्चन लिख रही हूँ। क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है? कॉमोडिटीज गिवन है बेटा। तो ये क्वेश्चन गिवन है बेटे आपको। From the following data construct price index number for the year 2005 on the base year of 2000 by using the simple aggregative method. देखो, आपको प्राइजेस 2000 ईयर के गिवन है 2005 के भी गिवन है। इन्होंने बोला है कि 2000 को हमने क्या लेना है? बेस ईयर लेना है। अलग अलग कॉमोडिटीज़ हैं A B C D E F G अलग अलग कॉमोडिटीज़ हैं। अलग अलग कॉमोडिटी के प्राइजेस ईयर 2000 में क्या थे और 2005 में क्या थे रुपीज़ में। ये हमें इंफॉर्मेशन गिवन है और इससे हमें फाइंड आउट क्या करना है? सिंपल एग्रीगेटिव मेथड लगा के कंस्ट्रक्ट प्राइस इंडेक्स नंबर क्या लिखा होगा आपको? Construct price index number right तो let us solve this question तो बेटा देखो, ये क्वेश्चन गिवन था कॉमोडिटीज ए टू जी हमने लिखा है। ईयर 2000 के जो प्राइजेज हैं, उसको हम बेस ईयर मानेंगे पी ज़ीरो लिखेंगे। 2005 के जो प्राइजेज हैं, उसको हम पी वन लिखेंगे, ये हमारा करंट ईयर है। तो सिंपल एग्रीगेटिव मेथड का फॉर्मूला क्या है? P zero one is equal to summation of P one over summation of P zero into hundred. अब पी वन का टोटल करते हैं पी वन प्राइसेस का टोटल करेंगे ए से लेके जी तक जो कॉमोडिटीज़ हैं, उसका टोटल आया बेटे 580 और पी ज़ीरो का टोटल आया 425। जब हमने 580 को डिवाइड करा 425 से, इंटू करा 100, तो हमारा इंडेक्सिंग होगी बेटे 136.47। आप इसको परसेंटेज में भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो। देखो बेटा, ये मेथड क्या है कि अगर आपको इंडेक्स फाइंड आउट करना है, मतलब इन्फ्लेशन मेजर करनी है, तो आप एवरेज प्राइजेस लेंगे, हम एक कमोडिटी को बेस नहीं मानेंगे। आपके एक साल में, ईयर 2000 में जितनी भी कमोडिटीज़ हैं उसके एवरेज लेंगे, कंपेयर करेंगे 2005 के साथ, फिर 2005 के प्राइजेस में 2000 ईयर के कंपेरिजन में क्या चेंजेस आई वो हमने मेजर करी, तो हमें पता लगा कि हमारी करंट ईयर क्या इन्फ्लेशन चल रही है, 136.47% चल रही है। ठीक है, so this is P zero one, one thirty six point four seven. Clear है बेटे? ये हमारा सबसे पहला मेथड है simple aggregative method. Next method हम डिस्कस करेंगे simple average of price relative method. Simple average of price relative method में क्या है बेटा, ये माना जाता है कि हर एक कमोडिटी का जो प्राइस में चेंज आ रहा है वो रिलेटिवली सेम नहीं होता। अलग-अलग कमोडिटीज़ हैं, कुछ कमोडिटीज़ ऐसी होती हैं जिसमें प्राइसेस में बड़ा फ्रिक्वेंटली चेंज आता है, कुछ कमोडिटीज़ ऐसी हैं जिनकी प्राइसेस में चेंजेस इतना जल्दी नहीं आता। तो वहाँ पे सिंपल एग्रीगेटिव मेथड को ज़्यादा सूटेबल नहीं है, क्योंकि सिंपल एग्रीगेटिव मेथड में तो आपने ओवरऑल एवरेज निकाली और उसके साथ इन्फ्लेशन को कंपेयर करा, तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है कि हर एक कमोडिटी के जो प्राइसेस हैं उसमें जो चेंजेस है वो सेम लेवल से आ रहे हैं। तो वहाँ पे हमें अगर प्राइ-, अम, इंडेक्सिंग करनी है तो बेटर ये रहेगा कि हर कमोडिटी के प्राइस को इंडिविजुअली इंडेक्सिंग की जाए। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, आर फाइंड आउट करेंगे। आर कैसे फाइंड आउट करेंगे, P one over P zero into hundred. R क्या है, रिलेटिव। अब इंडेक्स नंबर कैसे फाइंड आउट करना है, P zero one is equal to summation of R over N. अब उसका वेट्स निकालेंगे। फॉर एग्जांपल सेम क्वेश्चन हमें गिवन है जो हमने पहले करा है, तो उसी को मैं क्वेश्चन को बेस मानती हूँ। अगर ये सेम क्वेश्चन को बेटे हमें सिंपल एवरेज और प्राइस रिलेटिव मेथड से कैलकुलेट करना है तो हमें सबसे पहले आर फाइंड आउट करना पड़ेगा। आर कैसे फाइंड आउट करेंगे, P one over P zero into hundred. हर एक साल का हमने आर फाइंड आउट करना है, यानी कि यहाँ पे हम कैसे करेंगे, 40, ए कमोडिटी का प्राइस रिलेटिव क्या होगा बेटे, 40 डिवाइड बाय 30 इंटू 100। तो इसको कैलकुलेट करें 133.33।
बी कॉमोडिटी का प्राइस रिलेटिव फाइंड आउट करेंगे। आर का मतलब है प्राइस रिलेटिव, मतलब हर साल के प्राइस में क्या रिलेटिव चेंजेस आ रहे हैं, हर कॉमोडिटी के प्राइस में क्या रिलेटिव चेंजेस आ रहे हैं, वो फाइंड आउट करना है हमने। Seventy over fifty five into hundred, this will be one twenty seven point two seven. C commodity के प्राइजेस में क्या चेंज आ रहा है, seventy five over sixty into hundred, it will be one twenty five point zero zero. D commodity में क्या चेंजेस आ रहे हैं, thirty over twenty into hundred, one fifty point zero. Same way E commodity के इंडेक्सिंग हो गई है one twenty two point two two, F commodity के one forty point zero zero and G commodity one forty seven point eight three. तो अब देखो हर इंडिविजुअल कमोडिटी की हमने प्राइस रिलेटिव फाइंड आउट करा कि जैसे ए कमोडिटी है, ए कमोडिटी के प्राइस रिलेटिव में कैसे चेंज आ रहा है, करंट ईयर के बेस ईयर के कंपेरिजन में करंट ईयर में one thirty three point three percent change आ गया, बी कमोडिटी के one twenty seven point twenty seven percent आ गया, सी कमोडिटी के वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया। अब ये जो जितनी भी प्राइस रिलेटिव चेंजेस आए हैं इनकी हम एवरेज लेंगे, मतलब ओवरऑल इन सब में क्या चेंज आ रहा है उसको बेस बनाएंगे, मतलब इनका टोटल करेंगे। इसका अगर हम टोटल करें then आ जाता है nine four five point six five. अब कितने सालों के हैं ये, कितनी आइटम्स हैं, one two three four five six seven, तो इसको डिवाइड बाय सेवन कर देना है। हमें क्या करना है, पी जीरो वन मतलब प्राइस इंडेक्सिंग क्या आई है हमारी, summation of R over N, मतलब टोटल आइटम्स का total nine forty five point six five divide by seven करा तो one thirty five point zero nine, मतलब ऑन एन एवरेज ये हमारा इंडेक्सिंग हुई है one thirty five point zero nine. ठीक है, तो ये आपकी एग्जाम्पल टू है। अब देखो फिर से मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ। सिंपल एग्रीगेटिव मेथड में क्या था बेटे, summation P one over P zero, summation P zero मतलब price of current year, price of base year, all commodities जो करंट ईयर की हैं उनके प्राइस का टोटल करेंगे, all commodities of base year उनके प्राइस का टोटल करेंगे, दोनों को डिवाइड बाय इंटू हंड्रेड, ये हमारा पी जीरो वन आ गया, मतलब इंडेक्स नंबर आ गया। अगर हम simple average of price relative method follow करते हैं तो उसमें पी जीरो वन मतलब इंडेक्स फाइंड आउट करने का, इंडेक्स नंबर फाइंड आउट करने का फॉर्मूला क्या है, summation of R over N. हमें हर इंडिविजुअल कमोडिटी का प्राइस रिलेटिव फाइंड आउट करना होगा। वो कैसे फाइंड आउट करेंगे हम, हर कमोडिटी की इंडिविजुअली इंडेक्सिंग करनी पड़ेगी। जैसे 40 divide by 30 into hundred, 70 divide by 55 into hundred, 75 divide by 60 into hundred and so on. अब जितनी आइटम्स हैं उतनी आइटम से इसके टोटल को डिवाइड कर देंगे, then 135.09 is your index number, right. So with this, uh, हमारा फर्स्ट जो इंडेक्स नंबर है, simple index number unweighted method, ये कंप्लीट हो गया है। अब इससे related exercise 2.1, this will be your homework. You have to do exercise 2.1. ठीक है, there are 5 questions in this exercise, so all of you are supposed to complete this topic and, uh, send me your problems, right? Thank you so much, beta.